ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, Gadar 2 का तीन मिनट और तीन सेकंड का Trailer कल 26 जुलाई शाम को यूट्यूब पर रिलीज किया गया। मैं कल कुछ दूसरे कुछ कामों में बिजी था, इस कारण से आज 27 जुलाई शाम को साढ़े पाँच बजे के करीब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। मैंने देखा कि जी ने अपने जितने भी यूट्यूब चैनल से उन सब पर Gadar 2 का Trailer उन्होंने रिलीज़ किया है। कल से मेरे सामने जी के अलग अलग चैनल के Gadar 2 के Trailer के सजेशन आ रहे थे। मैं देख रहा था कि भाई इस चैनल पर भी रिलीज़ किया, उस चैनल पर भी, मतलब इतने सारे अलग अलग जगह पर रिलीज़ करने का क्या मतलब था पता नहीं। एक जगह पर जैसे कि जी स्टूडियोज़ पर अगर वे केवल रिलीज़ करते तो व्यूज़ भी ज़्यादा आते। अभी तो कई सारी जगह पर व्यूज़ डिवाइड हो गए होंगे। चलिए जो भी हो, पर मैंने ये कल से नोटिस किया, पता नहीं आ, ये स्ट्रेटजी उन्हें किसने इसका सुझाव दिया। चलिए जो भी हो। और देखिए, आज से डेढ़ वर्ष पहले दिसंबर 2021 में मैंने Gadar 2 पर एक वीडियो बनाया था, जब उसका एक मोशन पोस्टर केवल रिलीज़ हुआ था। तब मैंने थोड़ी सी अपनी चिंता व्यक्त की थी यार राष्ट्रवादी फिल्म मेकर्स को लेकर, आ, क्योंकि हम देखते हैं कि लेफ्ट का जो इकोसिस्टम है, जो लेफ्टिस्ट फिल्म मेकर्स है, वे किस प्रकार से कितने उनके टॉक्सिक और भयानक से भयानक ऐसे जो प्रोपेगेंडाज होते हैं, देश विरोधी प्रोपेगेंडाज जो होते हैं, हमारे हज़ारों वर्ष की सभ्यता की जड़ें काटने वाले जो प्रोपेगेंडाज होते हैं, उनको भी वे टेक्निकली इतना बढ़िया तरीके से बनाकर प्रस्तुत करते हैं कि कई सारे राष्ट्रवादी भी ऐसे प्रोपेगेंडा कंटेंट का कंटेंट की प्रशंसा करने लग जाते हैं। पर देख हम देखते हैं कि एक तो राष्ट्रवादी फिल्म मेकर ज़्यादा है ही नहीं, कुछ गिने चुने उंगलियों पर गिनने जितने ही हैं, और वे भी प्रॉपर वे में अपना अपनी कहानी को प्रस्तुत नहीं कर पाते हैं। ज़्यादातर उनकी फिल्में बस हम लाउड देखते हैं। हालांकि Gadar के पहले पार्ट की अगर हम बात करें तो वो भाई हर प्रकार से परफेक्ट थी वो फिल्म, उसे हम एक टाइमलेस क्लासिक कह सकते हैं। अभी पिछले महीने जब मैंने दोबारा उसे थिएटर में देखा तो भी मुझे बिल्कुल वैसा ही जैसे मैं पहली बार किसी फिल्म को देख रहा हूँ, और मुझे उतनी ही ज़्यादा वो फिल्म पसंद आई, भले ही उससे पहले मैंने कितनी ही बार उसे क्यों ना देखा हो। तो Gadar का पहला पार्ट तो भाई बिल्कुल बढ़िया था। और मैंने डेढ़ वर्ष पहले जो वीडियो बनाया था Gadar 2 पर, तब भी मैंने बस यही अपेक्षा की थी कि भाई कम से कम पहले पार्ट जैसी ही ये फिल्म हो, उससे नीचे तो ग्राफ नहीं जाना चाहिए। और अभी जब मैंने Gadar 2 का Trailer कल देखा तो देखिए Trailer कुछ बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो मैं नहीं कहूँगा, पर डिसअपॉइंटिंग भी कहीं से भी नहीं था। फिल्म का बजट भी आजकल की जो 300, 350, 400 करोड़ किसी भी घटिया से फिल्म का कुछ भी बजट बता देते हैं, उसके अपेक्षा तो इसका बजट भी काफ़ी कम है। और फिर भी जो सेट्स हम देख रहे हैं, जितने और जो काफ़ी सारे जो भीड़ हम लोगों की भी देख रहे हैं, वो रियल एक्टर्स हमें दिख रहे हैं वहाँ पर, रियल लोकेशन पर भी उनको शूट किया गया, ज़बरदस्ती कोई वीएफएक्स वगैरह नहीं। और हाँ, खर्चा किया हुआ वो दिख रहा है और कम बजट में काफ़ी बढ़िया उन्होंने प्रोडक्ट हमारे सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। हालांकि Trailer रिलीज़ होने के बाद से मैं देख रहा हूं कि Bollywood का जो इकोसिस्टम है वो पता नहीं क्यों पर रो रहा है <laughs> इस Trailer को लेकर। मैंने कई सारे अलग अलग Trailer Review देखे क्रिएटर्स के, पता नहीं क्यों वो रो क्यों रहे हैं इस Gadar 2 को लेकर। और विशेषतः वो जो एलिट क्रिटिक है उनका मैंने वीडियो देखा Gadar 2 का, भाई उनको तो इतनी पीड़ा हो रही है <laughs> इतनी पीड़ा हो रही है कि उसकी तो कोई सीमा ही नहीं।
मैं तो बस लोटपोट होकर हंसना मेरा बाकी रह गया था एलिट क्रिटिक का जब मैंने Gadar 2 का Trailer Review देखा। मतलब इतनी किस बात की जलन भाई, पूरे उस Trailer Review में बस Gadar 2 को वो जितना हो सके उतना नीचा दिखाने का ही प्रयास कर रहे थे। केवल यही नहीं, अनिल शर्मा का भी उन्होंने खूब मजाक उड़ाया उनकी फिल्मोग्राफी को लेकर शुरुआत में, और इवन पहला जो Gadar का पार्ट है उसके बारे में भी कुछ अच्छे शब्द कहे हो, ये मुझे तो कम से कम सुनाई नहीं दिया। और सबसे बड़ी पीड़ा उनकी ये थी कि भाई ये Utkarsh Sharma को कैसे लॉन्च, मतलब जीनियस फिल्म को लेकर भी उन्होंने कुछ बहुत ही एक व्यंगात्मक रूप से एक अपमानित करने का ही पहली फिल्म को प्रयास किया कि इंडियन ऑडियंस ने रिजेक्ट कर दिया जीनियस को। भाई तुम्हारे इकोसिस्टम ने जीनियस के बारे में चर्चा ही कब की? और ये तो मैंने खुद कहा है कि भाई जीनियस कोई टेक्निकली वेल मेड फिल्म नहीं थी, अच्छी तरीके से वो फिल्म बनी हुई नहीं थी, पर तुम्हारे इकोसिस्टम ने क्या किसी एक ने भी सिंगल किसी तुम्हारे इकोसिस्टम से जुड़े हुए क्रिटिक ने उसका रिव्यू भी किया, उसके बारे में बात भी की, चर्चा भी की? नहीं। तुम्हारे Bollywood के लॉबी के जो स्टार किड्स हैं ना, सो कॉल्ड, जो अपने आप को सो कॉल्ड सेलिब्रिटी या सो कॉल्ड स्टार वगैरह मानने लग जाते हैं, उन सो कॉल्ड स्टार्स की घटिया से घटिया थर्ड क्लास, जिनका चेहरा एक सेकंड के लिए भी देखा नहीं जाता, उनके कंटेंट को तो तुम सर पर उठाकर नाचते हो, पर जीनियस के बारे में तो किसी ने चर्चा तक नहीं की थी। और ये कहना कि भाई जिसके बारे में किसी ने केयर नहीं की, जीनियस के बारे में इंडियन ऑडियंस ने रिजेक्ट कर दिया, भाई उसके बारे में बात ही कब की, लोगों को पता भी नहीं चला कि वो फिल्म थिएटर में कब आई और कब चली गई, क्योंकि कहीं पर कोई चर्चा या प्रमोशन ही नहीं। और, और फिल्म का प्रेजेंटेशन, डायरेक्शन भले ही खराब हो, पर, पर Utkarsh Sharma की एक्टिंग उसमें बढ़िया थी। क्यों उसके बाद इस इकोसिस्टम के किसी डायरेक्टर ने, प्रोड्यूसर ने Utkarsh Sharma को अपनी किसी फिल्म में लेने के बारे में नहीं सोचा? यहाँ पर जो Arjun कपूर या Janhvi Kapoor, उनके चेहरे जिनके तरफ एक सेकंड के लिए भी देखा नहीं जाता, उनकी अपेक्षा तो हजार गुना ज़्यादा अच्छी एक्टिंग है Utkarsh Sharma की, पर उसको उनके पिता सामने ला रहे हैं तो उनकी पेट में मरोड़े उठ रही है एलिट क्रिटिक के, या इस पूरे इकोसिस्टम के ही कह लीजिए, मरोड़े उठ रही है उनके पेट में। कितनी, मतलब इस हद तक कोई कैसे गिर सकता है भाई? कोई रात को नींद भी कैसे आती है इन लोगों को, मुझे तो यही समझ में नहीं आता कि इतनी जलन के साथ में किस हद तक ये चाटुकारिता करते हैं इस Bollywood के इकोसिस्टम की। मुझे सच में हंसे क्या करे, मतलब दया आती है सच में ऐसे लोगों की तरफ देखकर कि कितनी मानसिक रूप से ये लोग मानसिक गुलामी के शिकार हैं, केवल मैं यही कहना चाहूंगा। और नीचे केवल यही नहीं, नीचे कमेंट में भी देख रहा हूं कि रिप्लाई कर करके वो एलिट क्रिटिक ये कह रहे कि Utkarsh Sharma को हमें हमारे गले के नीचे ज़बरदस्ती उतारने का प्रयास किया जा रहा है। हालांकि इंग्लिश में कह रहे थे वो, मैं हिंदी में बता रहा हूँ। वाह वाह, गले के नीचे उतारने का ये Bollywood का इकोसिस्टम किन को हमारे गले के नीचे सच में उतारने का प्रयास कर रहे हैं ना, हम देख रहे हैं, जिनको इत, जिनके चेहरे पर इतना सा भी कहीं पर भी कोई एक्सप्रेशन दिखाई नहीं देता, उन स्टार्स किड्स को कैसे पूरी की पूरी एक लंबी कतार में फिल्में मिलती जाती है, और उनकी फिल्मों का रिव्यू करते समय वही एलिट क्रिटिक उस स्टार किड की या एक्टिंग कैसे इंप्रूव हो रही है, वो यही एलिट क्रिटिक बताते हैं कि नहीं नहीं यार इसकी तो एक्टिंग बहुत इंप्रूव हो रही है। कितनी मानसिक गुलामी। और यहाँ पर Utkarsh Sharma को कोई ये Bollywood का इकोसिस्टम तो आ, काम मतलब किसी ने लिया हो कि आओ हम फिल्म में हम लेते हैं तुम्हें, ये तो हमें दिखाई नहीं दिया। अभी दूसरी फिल्म में आ रहे हैं तो उसको लेकर भी इनके पेट में मरोड़े उठ रही है। बाकी Gadar 2 की बात करें तो जैसे कि मैंने पहले कहा, Trailer कुछ बहुत ही हमें प्रभावित करता है ऐसी बात नहीं है, पर जो एक नाइन्टीज़ की वाइब्स हम जिसको कहते हैं वो सही मायने में यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है। वो कुछ अभी रॉकी रानी वैसा कुछ उसका Trailer देखकर कुछ लोग ज़बरदस्ती कमेंट सेक्शन में कहते हैं कि नाइन्टीज़ की वाइब्स आ रही है। वहाँ तो कहाँ थी नाइन्टीज़ की वाइब्स पता नहीं, पर यहाँ तो दिख रही है, हाँ नाइन्टीज़ की वाइब्स आ रही है। और जो Trailer हमें थोड़ा पुराने समय का लग रहा है, तो भाई फिल्म की कहानी भी 1971 में ही स्थित है, तो उस प्रकार से ही उन्होंने फिल्म को बनाया भी है। हालांकि मैं ये अवश्य कहूँगा कि डायरेक्शन और ज़्यादा बेटर होना चाहिए था, और बस जो एक लाउड जो हमें Trailer लग रहा है उसकी अपेक्षा थोड़े कुछ और अलग प्रकार से Trailer को एडिट किया जा सकता था, हमारे सामने प्रेजेंट किया जा सकता था। ये बात तो मैं मानता हूँ। जैसा कि Gadar का पहला पार्ट अगर हम देखें, उसका उसकी शुरुआत देखिए किस प्रकार से एक काफ़ी सीरियस टोन के साथ में फिल्म शुरू होती है। तारा सिंह का भी जो कैरेक्टर है उसमें कैसे एक चुलबुला और एक भोलापन था उस कैरेक्टर में, है ना, मासूमियत हम जिसको कहते हैं, वो एक भोलापन था। हालांकि वो एग्रेसिव भी आगे जाकर हमें उतना ही लगता है, पर साथ में ही एक बहुत बैलेंस्ड उसका एक पूरी पर्सनैलिटी थी तारा सिंह की। हालांकि अभी आयु बहुत हो गई है, मैच्योर वो कैरेक्टर अभी ऑब्वियसली वृद्धावस्था में जाने के बाद वो सारी, जैसे कि युवावस्था में वो हो वैसा ही वृद्धावस्था में भी हो, ये कोई ये अपेक्षा करना भी गलत ही है। तो देखते हैं अभी ओवरऑल फिल्म में हमें क्या देखने को मिलता है, कहानी को वे कैसे प्रस्तुत करते हैं। मैं तो काफ़ी उत्सुक हूँ फिल्म को देखने के लिए। ज़बरदस्ती जो इसको लेकर रो रहे हैं उनको देखकर तो बस दया ही आ रही है। बाकी आपको Gadar 2 का Trailer देखकर कैसा लगा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।